हेलो दोस्तों, मेरा नाम है मनीष और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल ShriRamAgarbatti। तो आज के इस नए टॉपिक में आपको मैं बताने वाला हूँ प्रीमिक्स पाउडर के ऊपर कि प्रीमिक्स पाउडर को आपको कैसे टेस्टिंग करनी है। सबसे पहले मैं आप सामने देख रहे हैं मैंने दो पाउडर रखा हुआ है। एक है रेडीमेड पाउडर और दूसरा है मेरा खुद का बनाया हुआ प्रीमिक्स पाउडर। तो मैं आपको टेस्टिंग करके दिखाऊंगा कि इसमें कौन सा पाउडर ज़्यादा बेटर रहता है और आप मार्केट में किस तरह से पाउडर की क्वालिटी देख कर आप ख़रीद सकते हैं। तो मैं शुरुआत करता हूँ। मार्केट में आपको बहुत सारे रेडीमेड प्रीमिक्स पाउडर मिल जाएंगे, लेकिन दिक्कत ये होता है कि पाउडर मिलता ज़रूर है लेकिन उसमें क्वालिटी नहीं हो पाती है। तो आप क्वालिटी कैसे चेक करें ये मैं इस Video में बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले मैं दो प्रकार के पाउडर रख ही लिया हूँ और साथ में मैं रखा हूँ पानी। तो आपको करना क्या है, पाउडर वैसे हाथ में लेना है, ये रेडीमेड पाउडर है, इसको हाथ में लेके आपको पानी से डुबाना है ऐसे इस तरह। और डुबाने के बाद आप देखिए कि इसमें ज़रा भी कोई चिपचिपाहट नहीं है और कुछ भी इसमें जिगट हो या फिर जोश हो, कोई भी किसी भी मात्रा में मिला हुआ नहीं है। आप देख रहे हैं। तो असल में जो सही प्रीमिक्स होता है वो जिगट और जोश से मिला हुआ होता है, तो उसे हम सही प्रीमिक्स मान सकते हैं। लेकिन ये रेडीमेड प्रीमिक्स है और आप देख सकते हैं इसका कोई क्वालिटी ही नहीं है इसमें। मैं इसको दिखाने के लिए आपको इसलिए ये Video बना रहा हूँ ताकि आपको पता चले कि मार्केट के मार्केट के प्रीमिक्स पाउडर में होता क्या है। ये पाउडर मैंने लगभग लगभग डेढ़ से दो टन ख़रीदा था और बिना टेस्टिंग के ख़रीद लिया था, मतलब बिना सैंपल के। तो मुझे बहुत नुकसान हुआ, मेरी मशीन बिल्कुल चल ही नहीं पा रही थी, मेरा प्रोडक्शन पूरा गिर गया था। तो इसलिए मैं सोचा कि आप लोग को भी दिखाऊं कि मार्केट में किस तरह से हमको बेवकूफ़ बनाया जाता है प्रीमिक्स पाउडर के नाम पर। अभी दूसरा पाउडर है जो मैं खुद बनाया हुआ हूँ, मेरा खुद का प्रीमिक्स है, इसे मैं आपको टेस्ट करके दिखाता हूँ। ऐसे आपको पानी से डुबाना डुबाना है, फिर आपको पता लगेगा कि इसमें किस मात्रा में जोश और जिगट मिला हुआ है। तो देखिए मेरे मेरे वाले प्रीमिक्स पाउडर में आपको पूरा दिख रहा होगा, इसमें जो चिपकने की शक्ति है वो प्रॉपर तरीके से हाथ में लगा हुआ है। आप देख रहे हैं इसमें चिपचिपापन बहुत ज़्यादा है, क्योंकि मैंने इसे खुद ही तैयार किया है और इसमें प्रॉपर आपको चारकोल और जीगट पाउडर, जोस पाउडर और वुडन पाउडर सही तरीके से मिलाया हुआ है। तो आप इसी तरीके से आप खुद भी तैयार कर सकते हैं। आप मार्केट के भरोसे बैठे रहेंगे तो आपका बहुत ज़्यादा नुकसान हो सकता है। मेरा Video बनाने का मकसद ये नहीं था कि मैं अपने प्रीमिक्स पाउडर को दिखाऊंगा, मैं आपको खाली एक एग्ज़ाम्पल के रूप में मैं ये Video बना रहा हूँ, ताकि आप लोगों को कभी भी ऐसा नुकसानी न झेलना पड़े। आप देख सकते हैं पूरा चिपचिपाट। आप देख ही रहे होंगे कि ये बार बार धोने के बाद भी ये हाथ में चिपका हुआ है। तो असल में यही होता है, जो ओरिजिनल जो प्रीमिक्स पाउडर होता है वो ऐसा ही होता है। और आप मार्केट वाले में तो मैं दिखाया हूँ, किसी प्रकार का कोई चिटपिटाहट उसमें कुछ भी नहीं है। और पता नहीं इसमें कैसा बनाया हुआ है, किस प्रकार का पाउडर इसमें मिला हुआ है वो मेरे को पता नहीं है। मैं बस आपको दिखाने के लिए ये सब ट्रायल लिया हूँ। और दूसरा टेस्टिंग आप ये भी कर सकते हैं, आप जैसे आप रॉ अगरबत्ती तैयार करते हो तो उसको आपको थोड़ा सा लेके उसको बर्निंग टेस्ट करना है। बर्निंग टेस्ट में भी पता लगता है कि आपका प्रीमिक्स किस प्रकार की क्वालिटी का है और उसमें कितना पाउडर जोस है, जिगट वगैरह कितना कितना मिक्स हुआ है। अगर बत्ती पूरी जलती है तो आप समझ जाएंगे कि आपकी जो प्रीमिक्स पाउडर है वो सही है, और अगर बुझ जाती है तो आप आप ये समझ जाएंगे कि आपकी जो प्रीमिक्स पाउडर है उसकी क्वालिटी बहुत ख़राब क्वालिटी है। तो बस आज की Video में बस इतना ही। ये Video आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। और ऐसे ही प्रॉब्लम सॉल्विंग Video देखने के लिए ये हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। आज की Video में बस इतना ही। धन्यवाद।